80 के दशक के आखिरी सालों और 90 के पूरे दशक में आपने इन्हें फिल्म के हीरो के साथ पंगे लेते हुए खूब देखा होगा। अपनी बॉडी से यह उस दौर के एक्शन हीरोज को तगड़ा कॉम्पेटिशन देते थे। उस वक्त लोग सोचते थे कि ये शायद कोई विदेशी एक्टर है जो फिल्मों में काम करने के लिए भारत आया है लेकिन सच तो ये है कि ये भारतिये थे, पूरी तरह से भारतिये थे। तो आखिर अब कहां गई गेविन पैकर्ड? आखिर कैसे? नब्बे के दशक का ये इतना हैंडसम विलन? सिल्वर स्क्रीन से चुपचाप गायब हो गया। गेविन पैकर्ड की कहानी की शुरुआत होती है, उनकी पैदाइश से भी लगभग पच्चास साल पहले. यह पहले विश्वयुद्ध का दौर था. अब तक अमेरिका पहले विश्वयुद्ध का हिस्सा बन चुका था. ब्रिटेन और अमेरिका साथ मिलकर जर्मनी और उस के मित्र देशों के खिलाफ जंग लड़ रहे थे.